हमारे चैनल में आपका स्वागत है, जहां हम किताबों के पन्नों के माध्यम से वित्त की आकर्षक दुनिया में तल्लीन होते हैं। मैं इस यात्रा पर आपका मेजबान बनने के लिए उत्साहित हूँ, क्योंकि हम वहाँ के कुछ सबसे अधिक विचारोत्तेजक वित्तीय साहित्य में गोता लगाते हैं। चाहे आप एक निवेशक हो, उद्यमी हो या बस अपनी वित्तीय साक्षरता में सुधार करना चाहते हो, यह चैनल आपके लिए है। हमारे पुस्तक सारांश के माध्यम से हम धन प्रबंधन, निवेश और धन निर्माण पर विभिन्न दृष्टिकोणों का पता लगाएँगे और प्रमुख टेकवे को डिस्टिल करेंगे ताकि आप उन्हें अपने जीवन में लागू कर सकें। तो चाहे आप एक अनुभवी समर्थक हो या एक जिज्ञासु नवागंतुक, हमसे जुड़े क्योंकि हम वित्त की दुनिया का पता लगाते हैं। एक समय में एक पुस्तक। इस कड़ी में आपका स्वागत है, जहां हम थॉमस जे स्टेनली और विलियम डी डैंको द्वारा द मिलियनेयर नेक्स्ट डोर पर चर्चा करेंगे। इस पुस्तक में लेखकों ने अमेरिका में करोड़पतियों पर व्यापक शोध किया है ताकि उनकी वित्तीय आदतों और जीवन शैली को उजागर किया जा सके। उन्होंने पाया कि कई करोड़पति मितव्ययिता से रहते हैं और उन्होंने अच्छी वित्तीय आदतें विकसित की हैं, जिससे उन्हें समय के साथ धन संचय करने में मदद मिली है। लेखक करोड़पतियों के आसपास के कई आम मिथकों को भी चुनौती देते हैं, जैसे कि यह विश्वास कि वे सभी अपनी संपत्ति विरासत में लेते हैं या उच्च आय अर्जित करते हैं। अपने शोध के माध्यम से स्टेनली और डैंको करोड़पतियों की सामान्य विशेषताओं और व्यवहारों को प्रकट करते हैं और मूल्यवान अंतर्दृष्टि और सबक प्रदान करते हैं, जिन्हें किसी की वित्तीय यात्रा पर लागू किया जा सकता है। इस सारांश में हम प्रत्येक अध्याय में प्रस्तुत की गई प्रमुख अवधारणाओं और विचारों का पता लगाएँगे और पुस्तक का व्यापक अवलोकन प्रदान करेंगे। तो क्या आप संपत्ति बनाने में रुचि रखते हैं, अच्छी वित्तीय आदतें विकसित करने में रुचि रखते हैं, या केवल करोड़पतियों की जीवन शैली के बारे में उत्सुक हैं? इस सारांश में आपके लिए कुछ है। अध्याय एक, अगले करोड़पति से मिले। लेखक अमीरों पर अपने शोध का परिचय देते हैं, विशेष रूप से वे जो धन के विलक्षण संचयक पॉस हैं। वे करोड़पतियों के रूढ़िवादिता का वर्णन ऐसे लोगों के रूप में करते हैं जो फैंसी कार चलाते हैं, महँगे कपड़े पहनते हैं और महलों में रहते हैं, और इसकी तुलना अगले करोड़पति की वास्तविकता से करते हैं जो एक पुरानी कार चलाता है, औसत कपड़े पहनता है और एक औसत आकार में रहता है, एक मध्यमवर्गीय पड़ोस में घर।
लेखक विरासत या भाग्य पर निर्भर रहने के बजाय कड़ी मेहनत, मितव्ययिता और स्मार्ट निवेश के माध्यम से धन संचय करने के महत्व पर जोर देते हैं। अध्याय दो, मितव्ययी मितव्ययी मितव्ययी। लेखक धन निर्माण में मितव्ययिता के महत्व पर जोर देते हैं। वे आंकड़े प्रस्तुत करते हैं जो दिखाते हैं कि उच्च आय वाले अर्जक आवश्यक रूप से धनी नहीं होते हैं और यह कि कई करोड़पति स्वनियोजित ब्लू कॉलर कार्यकर्ता हैं जो विनयपूर्वक रहते हैं। वे बिग थ्री खर्चों आवास, परिवहन और भोजन पर भी चर्चा करते हैं और इन खर्चों में कटौती कैसे धन संचय करने की क्षमता पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकती है। अध्याय तीन, समय, ऊर्जा और पैसा। लेखक धन समीकरण पर चर्चा करते हैं। धन इज इक्वल टू आय व्यय एक्स समय और कैसे समय, ऊर्जा और धन के तीन घटक आपस में जुड़े हुए हैं। वे इस बात पर जोर देते हैं कि समय एक सीमित संसाधन है और धन बनाने के लिए इसका बुद्धिमानी से उपयोग करना महत्वपूर्ण है। वे कैरियर या व्यवसाय के निर्माण में ऊर्जा निवेश करने के महत्व पर भी चर्चा करते हैं और निष्क्रिय आय उत्पन्न करने वाली संपत्तियों में निवेश करने के लिए धन का उपयोग करते हैं। अध्याय चार, आप वह नहीं हैं जो आप चलाते हैं। लेखक इस बात पर जोर देते हैं कि जब कार खरीदने की बात आती है तो अमीर अक्सर मितव्ययी होते हैं। वे आंकड़े प्रस्तुत करते हैं जो दिखाते हैं कि एक करोड़पति द्वारा कार के लिए भुगतान की गई औसत कीमत गैर करोड़पति द्वारा भुगतान की गई औसत कीमत से काफी कम है। वे उन कारों को खरीदने के महत्व पर भी चर्चा करते हैं जो विश्वसनीय है और जिनकी रखरखाव लागत कम है, बजाय विलासिता या स्थिति प्रतीकों पर ध्यान केंद्रित करने के। अध्याय पाँच, आर्थिक बाह्य रोगी देखभाल। लेखक नकारात्मक प्रभाव पर चर्चा करते हैं कि आर्थिक आउटपेशेंट देखभाल धनी माता-पिता द्वारा वयस्क बच्चों को प्रदान की जाने वाली वित्तीय सहायता बच्चों की अपनी संपत्ति बनाने की क्षमता पर हो सकती है। वे आंकड़े प्रस्तुत करते हैं जो दिखाते हैं कि वयस्क बच्चे जो अपने माता-पिता से वित्तीय सहायता प्राप्त करते हैं, उनके द्वारा धन संचय करने की संभावना उन लोगों की तुलना में कम होती है जो नहीं करते हैं। वे बच्चों को वित्तीय जिम्मेदारी और स्वतंत्रता सिखाने के महत्व पर भी जोर देते हैं।
अध्याय छः, सकारात्मक कार्रवाई, पारिवारिक शैली। लेखक उन फायदों पर चर्चा करते हैं जो अमीर परिवारों को अपने बच्चों के लिए शिक्षा और करियर के अवसरों की बात आती है। वे आंकड़े प्रस्तुत करते हैं जो दिखाते हैं कि धनी परिवारों के बच्चों के प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों में जाने और पारिवारिक संबंधों के माध्यम से उच्च वेतन वाली नौकरियों तक पहुँचने की संभावना अधिक होती है। वे बच्चों को अच्छी शिक्षा प्रदान करने और उन्हें कड़ी मेहनत का मूल्य सिखाने के महत्व पर भी जोर देते हैं। अध्याय सात, अपना आला खोजें। लेखक संपत्ति बनाने के लिए विशेषज्ञता के एक विशेष क्षेत्र एक आला खोजने के महत्व पर चर्चा करते हैं। वे आंकड़े प्रस्तुत करते हैं जो दिखाते हैं कि स्वनियोजित व्यक्ति दूसरों के लिए काम करने वालों की तुलना में करोड़पति होने की अधिक संभावना रखते हैं और यह कि कई करोड़पतियों ने चिकित्सा या दंत चिकित्सा पद्धतियों, रियल एस्टेट विकास या विशेष परामर्श सेवाओं जैसे विशेष व्यवसायों के माध्यम से अपना धन अर्जित किया है। वे एक ऐसी जगह खोजने के महत्व पर भी जोर देते हैं जो मांग में है और जिसमें विकास की संभावना है। अध्याय आठ, नौकरियाँ, करोड़पति बनाम वारिस। लेखक उन करोड़पतियों की धन निर्माण रणनीतियों के विपरीत हैं जिन्होंने कड़ी मेहनत और उद्यमिता के माध्यम से अपनी संपत्ति अर्जित की, उन धनी उत्तराधिकारियों के साथ जिन्होंने अपनी संपत्ति विरासत में प्राप्त की। वे आंकड़े प्रस्तुत करते हैं जो दिखाते हैं कि करोड़पति अपने धन को विरासत में पाने की तुलना में स्वनिर्मित होने की अधिक संभावना रखते हैं और यह कि कई धनी उत्तराधिकारी अपनी संपत्ति को कई पीढ़ियों तक बनाए रखने में असमर्थ हैं। लेखकों ने पाया कि अधिकांश करोड़पति लगभग 80 परसेंट पहली पीढ़ी के धनी हैं, जिसका अर्थ है कि उन्होंने अपनी मेहनत और स्मार्ट वित्तीय निर्णयों के माध्यम से अपना स्वयं का धन बनाया है। जैसा कि बहुत से लोग मानते हैं, उन्हें अपनी दौलत विरासत में नहीं मिली या उन्हें कोई बड़ा लाभ नहीं मिला। यह नोट करना महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आम गलत धारणा को चुनौती देता है कि अमीर मुख्य रूप से ट्रस्ट फंड शिशुओं या उन लोगों से बने होते हैं जिन्हें उनकी संपत्ति विरासत में मिली है। पुस्तक वित्तीय सफलता प्राप्त करने में शिक्षा और सीखने के महत्व पर भी प्रकाश डालती है। लेखकों ने पाया कि अधिकांश करोड़पतियों के पास कम से कम स्नातक की डिग्री है और कई के पास उन्नत डिग्री है।
उनका तर्क है कि वित्तीय सफलता प्राप्त करने में शिक्षा एक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि यह अवसरों को खोलता है और व्यक्तियों को अपने वित्त के बारे में अधिक सूचित निर्णय लेने की अनुमति देता है। वित्तीय सफलता प्राप्त करने का एक अन्य महत्वपूर्ण कारक आपके साधनों से नीचे रहना है। लेखकों ने पाया कि कई करोड़पति मितव्ययी हैं और भव्य जीवन शैली नहीं जीते हैं। वे पुरानी कारें चलाते हैं, मामूली घरों में रहते हैं और विलासिता की वस्तुओं पर अधिक खर्च करने के लिए प्रवृत्त नहीं होते हैं। इससे उन्हें अपनी आय का अधिक हिस्सा बचाने और निवेश करने की अनुमति मिलती है, जिससे समय के साथ अधिक संपत्ति हो सकती है। पुस्तक आर्थिक आउट पेशेंट देखभाल के विचार की भी पड़ताल करती है, जो वित्तीय सहायता को संदर्भित करता है, जो कई समृद्ध माता-पिता अपने वयस्क बच्चों को देते हैं। लेखकों ने पाया कि इस प्रकार का समर्थन वास्तव में बच्चों की वित्तीय सफलता में बाधा बन सकता है, क्योंकि यह हकदारी की भावना पैदा कर सकता है और उन्हें अपनी वित्तीय स्वतंत्रता विकसित करने से हतोत्साहित कर सकता है। कुल मिलाकर, द मिलियनेयर नेक्स्ट डोर वित्तीय सफलता हासिल करने वालों की आदतों और विशेषताओं में मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। यह अमीरों के बारे में कई आम गलतफहमियों को चुनौती देता है और जो कोई भी अपनी खुद की संपत्ति बनाने में दिलचस्पी रखता है, उसके लिए व्यावहारिक सलाह देता है। द मिलियनेयर नेक्स्ट डोर की अंतर्दृष्टि के आधार पर आप यहाँ कुछ व्यावहारिक कदम उठा सकते हैं। एक, दीर्घकालिक लक्ष्यों पर ध्यान दें। स्वनिर्मित करोड़पति दीर्घकालिक मानसिकता रखते हैं और समय के साथ अपने वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित करते हैं। दो, एक संपत्ति योजना बनाएँ। संपत्ति योजना बनाने के लिए पेशेवरों के साथ काम करना महत्वपूर्ण है, जो करों और अन्य खर्चों को कम करते हुए आपके उत्तराधिकारियों को धन के हस्तांतरण को अधिकतम करता है। तीन, नियमित रूप से अपनी वित्तीय योजना की समीक्षा करें और अपडेट करें। व्यक्तिगत परिस्थितियों, कर कानूनों और अन्य कारकों का आपकी वित्तीय नियोजन रणनीतियों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ सकता है, इसलिए नियमित रूप से अपनी योजना की समीक्षा करना और उसके अनुसार अद्यतन करना महत्वपूर्ण है। जैसा कि आज हम अपनी चर्चा समाप्त करते हैं, आइए एक ऐसे प्रश्न पर चिंतन करें जो हमारे वित्तीय भविष्य के बारे में हमारे सोचने के तरीके को बदल सकता है। इसलिए इससे पहले कि हम अलग हों, मैं आपसे पूछता हूँ, हम में से कितने वास्तव में करोड़पति बनने में सक्षम हैं? और इस संभावना को वास्तविकता बनाने के लिए हमारी आदतों और मानसिकता में कौन से समायोजन आवश्यक है?
हमारे वित्तीय अभियान में ट्यूनिंग के लिए धन्यवाद, जहां हम क्षेत्र में कुछ सबसे अंतर्दृष्टिपूर्ण किताबों के माध्यम से व्यक्तिगत वित्त का पता लगाते हैं। दुनिया भर के लोगों को वित्तीय साक्षरता और सफलता हासिल करने में मदद करने के लिए हमारी सामग्री अंग्रेजी, स्पेनिश और हिंदी सहित कई भाषाओं में उपलब्ध है। यदि आप हमारे पुस्तक सारांश और कार्रवाई योग्य वस्तुओं में मूल्य पाते हैं, तो हम आपको हमारी नवीनतम सामग्री के साथ अद्यतित रहने के लिए हमारे चैनल का अनुसरण करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। और यदि आपके पास भावी पुस्तक सारांशों के लिए कोई सुझाव है, तो हमें आपसे सुनना अच्छा लगेगा। अगली बार तक सीखते रहें, एक्सप्लोर करते रहें और अपने आप में निवेश करते रहें।